आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुछ ऐसे इंजेक्शन के बारे में जो एक किडनी रोगी की बहुत ज़्यादा मदद कर सकते हैं, तो इसलिए पूरे वीडियो पे बने रहें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, इससे आपका ही नुकसान होने वाला है। जब एक इंसान की किडनियाँ खराब हो जाती हैं तो उसके शरीर का जो रक्त होता है उसको फिल्टर होने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि जो किडनी होती है वही रक्त को फिल्टर करती है और रक्त फिल्टर ना हो जाने की वजह से शरीर के अंदर पानी बढ़ने लग जाता है, क्योंकि पेशाब नहीं आता है। जो भी वो खाता है उसे creatinine, यूरिया जैसे हानिकारक तत्व उसके ब्लड में ही जमा होने लग जाते हैं और creatinine उसका बहुत तेज़ी से बढ़ने लग जाता है, जिसकी वजह से उसको dialysis पे जाना पड़ता है। और dialysis करवाने से उसके शरीर में बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होने लग जाती हैं, जैसे कि उसको कमजोरी होना, उसको वीकनेस होना, उसके शरीर में रक्त का ना बनना, उसका प्लेटलेट्स काउंट कम हो जाना, उसको dialysis पे ठंड लगना, कपकपी होना, शिवरिंग होना, ऐसी बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होने लगती हैं। साथ में किडनी रोगी की जो हड्डियां होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने लग जाती है। तो आज हम कुछ ऐसी इंजेक्शन के बारे में जानेंगे जो एक किडनी रोगी की बहुत ज़्यादा मदद कर सकते हैं और उसकी हेल्थ को बहुत, अगर कोई किडनी पेशेंट है उसका प्लेटलेट्स डाउन हो गए हैं तो उसको हर dialysis पे एक एल्डरविट इंजेक्शन आता है, उसको लगवाना चाहिए। ये 15 से 20 रुपए का इंजेक्शन आता है जो कि आपके प्लेटलेट्स को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है, साथ में विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी से भी आपको बचाता है। अगर एक किडनी रोगी का थायराइड हार्मोन भरा हुआ है, पीटीएच हार्मोन भरा हुआ है और उसका कैल्शियम लेवल बहुत ज़्यादा कम हो गया है, हड्डियों में बहुत दर्द रहने लग गया है, पूरी बॉडी पेन करती है, तो उसको कैल्सिट्रोल नाम का ये इंजेक्शन dialysis पे 10 दिन में एक बार ज़रूर लगवाना चाहिए। अगर एक किडनी रोगी को बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स आ रहे हैं, उसके शरीर में उसकी मांसपेशियों में खिंचाव हो रहा है, उसके पेट पे खिंचाव हो रहा है और जिसकी वजह से वो चल नहीं पाता, बहुत ज़्यादा पेन होती है, तो उसको कार्निशोर नाम का ये इंजेक्शन dialysis पे ज़रूर लगवाना चाहिए। हर dialysis पे लगवाना चाहिए, शुरू में कम से कम डेढ़ महीने तो लगवाना ही चाहिए। अगर एक किडनी रोगी को बहुत ज़्यादा शिवरिंग हो रही है, उसको ठंड लग रही है dialysis पे बार बार उसको ठंड हो रही है, तो उसको ठंड से बचाने के लिए, तुरंत आराम लाने के लिए डायनापार नाम का ये इंजेक्शन ज़रूर देना चाहिए, जिससे उसकी शिवरिंग रुक सके और उसको आराम महसूस हो, हो सके। लेकिन ये डायनापार इंजेक्शन लंबे समय के लिए यूज़ नहीं करना है, बिना शिवरिंग के यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट भी होते हैं। फ्रेंड, ये छोटी-छोटी वीडियोस आपकी जीवन में एक क्वालिटी ऐड करती है, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपना सपोर्ट दें। चलिए फ्रेंड, वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।